सतगुरु की साजी निवाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सबसे पहले दासी सतगुरु निरंकार दाता निरंकारी राजपिता जी, आप साध संगत माँ का लख लख बार शुक्राना करती है और आप जी के आशीर्वाद से दासी जो विचार रखने जा रही है उन विचारों का टॉपिक है ह्यूमन वैल्यूज, मानवीय गुण। मानवता का धर्म क्या है, मानवीय गुण क्या है। उससे पहले दासी आप जी के चरणों में स्वामी विवेकानंद जी की एक story रखेगी, आप जी ये प्रमाण करना, फिर उसके बाद ह्यूमन वैल्यूज पर विचार किए जाएंगे। अगर कोई गलती हो जाएगी तो आप जी क्षमा कर देना। साध संगत जी कहते हैं, गेरुआ रंग के कपड़े, सिर पर बड़ी पगड़ी, एक हाथ में डंडा और कंधे पर बड़ी चादर डाले स्वामी विवेकानंद जी अमेरिका के शिकागो शहर की सड़कों से होते हुए कहीं जा रहे थे। उनका यह पहरावा सड़क पर जा रहे अमरीकी लोगों के लिए जिज्ञासा का विषय बन गया। उनके पीछे पीछे चल रही एक महिला ने अपने साथी पुरुष से कहा, जरा इन अजीब वेशभूषा वाले महाशय को तो देखो, कैसे अजीब से कपड़े पहन रखे हैं। स्वामी विवेकानंद जी को जी को पीछे चल रही महिला की बात समझते देर ना लगी। स्वामी विवेकानंद जी उस महिला की बात को समझ गए कि वो क्या कह रही है। वह समझ गए कि ये अमरीकी लोग उनके भारतीय पहरावे को तुच्छ नज़र से देख रहे हैं। स्वामी विवेकानंद जी रुके और पीछे मुड़कर उस महिला को बोले, बहन जी, मेरे इस भारतीय पहनावे पर हैरान न हो। आपके इस देश में किसी व्यक्ति के पहरावे को ही उस व्यक्ति के सज्जन होने की कसौटी माना जाता है, परंतु जिस देश से मैं यहाँ आया हूँ उस देश में किसी व्यक्ति के सज्जन होने का आंकलन उसके पहनावे से नहीं बल्कि उसके करैक्टर व आचरण से किया जाता है। यह सुनते ही वह महिला खुश हो गई। तो इस story द्वारा हमें यही समझाया गया है कि हमने अपने चरित्र की तरफ ध्यान देना है। यही सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज समझाते हैं कि हमने सबसे पहले अपने चरित्र को देखना है।
किसी के पहनावे, वेशभूषा, ये तो कुछ भी हमें ज्ञान में बताया ही नहीं गया है। सतगुरु ने हमें कहा है कि सभी बराबर हैं, कोई जो मर्जी पहने, कोई जो मर्जी खाए पिए पहने, किसी पर भी कोई किसी प्रकार की टीका टिप्पणी नहीं करनी है। और सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज अक्सर हमें अपने विचारों द्वारा यही समझाते रहे कि सभी के अंदर एक ही ज्योति है आत्मा के रूप में। आत्मा के रूप में सभी के अंदर एक ही ज्योति है। इस प्रकार से यहाँ प्यार का जहान बसाने की बातें हो रही हैं, इस धरती को सजाने की बातें हो रही हैं, इस घुटन से मुक्ति पाने की बातें हो रही हैं, डर वाले एटमॉस्फेयर से बाहर निकलने की बातें हो रही हैं, यहाँ मिलवर्तन की बातें हो रही हैं, यहाँ समीपता की बातें हो रही हैं कि हमें खुद भी पुल बनना है और पुल बनाने भी हैं। पुल बनना है, दीवारें नहीं खड़ी करनी है। हमने खुद पुल बनना है, हमने माध्यम बनना है इंसान को इंसान के समीप लाने का। कहीं पर भी इंसान और इंसान के बीच दूरियां हैं, उन दूरियों को मिटाने का हम साधन बने। हमारे मन में किसी के प्रति कोई विपरीत भाव आया है या हमने भी कहीं पर मन में कोई दीवार खड़ी कर ली है, मैं खुद अपनी राह में दीवार बना बैठा हूँ, वो आएगा मुझ तक तो कैसे आएगा? मैं खुद ही दीवार बन बैठा हूँ। चाहे हम दीवार के अंदर हैं या हमको किसी ने दीवार के पार कर दिया है। कई बार मैं खुद दीवार होता हूँ और कई बार वो दीवार बन जाते हैं। जब वो दीवार बन जाते हैं तो मैं उन तक नहीं पहुँच पाता हूँ, और जब मैं खुद अपनी राह में दीवार बनकर बैठा हूँ तो वो इंसान मुझ तक पहुँचेगा तो कैसे पहुँचेगा? हमने दीवार नहीं, पुल बनना है। पुल बनते हैं तो सहजे आए जाएं, यानी कि सहज ही मिलाप होते हैं। फिर वहाँ नज़दीकियत हो जाती है। जिस खाई ने हमें दूर किया हुआ था उस पर पुल बना दिया गया है। इधर वाला उधर और उधर वाला इधर, बीच में आकर मेल हो जाता है। फिर एक दूसरे के दुख सुख में शामिल होकर एक दूसरे की पीड़ा हरने वाली वह अवस्था बन जाती है। जिस तरह मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने भी एक बार कहा था कि मानव को युद्ध का अंत कर देना चाहिए, इससे पहले कि युद्ध मानवता का अंत कर दे, वरना मानव जाति धरती से ही गायब हो जाएगी।
इस प्रकार से यह विनाश का रास्ता जो मन में धारण किया गया है, इंसान इस बात को समझ नहीं रहा है। यह नहीं समझ रहा कि ये पेड़ की उसी टहनी को काट रहा है जिस पर यह बैठा है। किसी शायर ने भी कहा है, अरे ओ जलाने वाले, वो तेरा ही था नशेमन जिसे तूने फूंक डाला मेरा आशियाँ समझकर, कि अपना ही घर जला रहा था दूसरों का जानकर। इंसान तू समझ नहीं रहा है कि जिस टहनी पर बैठा है, जिस शाखा पर बैठा है, तू उसी को काट रहा है, तू अपने पाँव के ऊपर ही कुल्हाड़ी मार रहा है। तू सोचता है कि तूने दूसरे के घर को जला डाला है, नहीं, तूने अपना ही घर जल, जलाया है। इस तरह से यह नादानी इंसान लगातार करता चला जा रहा है। इंसान तू ऐसे निशान ना छोड़ कर जा, बल्कि तू ऐसे कदमों के निशान इस धरती पर छोड़ कर जा जिन निशानों की पूजा हो, कि वाकई ही ऐसे कदम रखे गए हैं जो भलाई करते हुए रखे गए हैं, जो नेकी करते हुए इस धरती पर रखे गए हैं। अक्सर हम यह लाइन सुनते रहते हैं कि कदम उठाने होंगे तो सही मायने में कदम उठा, उठाने होंगे। यदि हम चाहते हैं कि यह देश क्या, यह संसार ऊंचाइयों को छुए और चारों तरफ सुख की सांस ली जा सके, तो वाकई ही यह कदम उठाने होंगे, इस तरफ मुख करना होगा, इस तरह की रियलाइजेशन लानी होगी, इस तरह की अवेयरनेस लानी होगी, फिर एक साधन बन जाना होगा जिससे औरों को भी फैसिलिटीज मिल पाए, जिससे वो इस रास्ते पर चल पाए, वो भी इस तरह से हिस्सा बन जाए उस कारवां का जो कारवां जिधर से भी गुजरता है गुलजार खिला देता है। इस प्रकार से महापुरुष, संत जन, भगत जन यही पैगाम देते चले आ रहे हैं ताकि समय रहते हुए हम अपनी सोच को सही दिशा दे दें, अपने ख्यालों को सही दिशा दे दें और इस प्रकार से हम जीवन जिए जो वास्तविकता में इंसानों वाला जीवन है, जो सही मायनों में एक प्रभु की सुंदर रचना के रूप में है। साध संगत जी, यही अरदास, यही प्रार्थना है कि दातार कृपा करे, सबको सुमति दे, सबको जागरूकता दे। इस प्रकार से सभी इंसानियत, मानवता को मजबूत करते हुए इसी तरह संतों महापुरुषों की शिक्षाओं का अनुकरण अनुसरण करते चले जाएं। हाँ संगत जी, सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें ये मानवता के गुण सिखाए हैं कि हमने पुल बनना है, हमने दीवारें नहीं खड़ी करनी है। अगर पुल बने होंगे तो हम एक दूसरे से आसानी से मिल जाएंगे और हमने हमेशा दूसरों का भला ही मांगना है, दूसरों के भले की ही कामना करनी है। करते हैं भला सबका इंसान जो दुनिया में, घर घर पूजे जाते इंसान वो दुनिया में। जो संत महात्मा होते हैं इनकी पूजा क्यों होती है? इनकी पूजा इसी कारण से होती है क्योंकि अपने से पहले दूसरों का भला मांगते हैं। अगर कोई दूसरे को कोई दुख पीड़ा कोई कष्ट है तो उसके कष्ट को दूर करने की पूरी से पूरी कोशिश करते चले जाते हैं, यहाँ तक कि अपनी पूरी जान की बाजी लगा देते हैं और इस तरह ये औरों की खातिर जीते चले जाते हैं, परोपकार करते चले जाते हैं। जिस तरह वृक्ष होते हैं वो अपना फल स्वयं नहीं खाते, नदियाँ अपना पानी स्वयं नहीं पीती, वो दूसरों के उपकार के लिए बहती हैं। इसी तरह जो संत महात्मा होते हैं ये भी संसार में दूसरों की सेवा करने के लिए जन्म लेते हैं, दूसरों को सुख पहुंचाने वाला काम करते हैं। इसलिए इनकी संसार में भी पूजा होती है और इनका इनका यहाँ पर जय जयकार होती है और इनका लोक सुखी परलोक सुहेला हो जाता है। आओ हम भी इसी तरह संतों महापुरुषों की शिक्षाओं को अपने जीवन में धारण करते चले जाएं, कर्म रूप में लाते चले जाएं और इस तरह अपना जीवन संवारते चले जाएं। यह जो मनुष्य जन्म हमें चौरासी लाख योनियों के बाद मिला है, इस मनुष्य जन्म की हम कदर करें और ह्यूमन वैल्यूज मानवीय गुणों को अपने जीवन में अपनाते चले जाएं। संगत जी, सतगुरु माता जी के चरणों में दासी यही आशीर्वाद मांगती है। हे मेरे दाता सच्चे पातशाह, दिया है तूने नफीस तोहफा, हमें कदर दे कदर करें हम। ऐ खुदाया हमारी नजरों को वो नजर दे, हम तुझे समझ सके मेरे मौला। हे मेरे मालिक दीन दयाल सच्चे पातशाह, सबके घरों में हर प्रकार के सुख देना और जिस तरह आप जी ने ये हमें अनमोल तोहफा दिया है, हम इसकी कदर करते चले जाएं और जैसा आप जी चाहते हैं वैसा अपना जीवन बना पाएं। ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਅਮਲਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਭਰ ਦੇ, जीवन गुजारा तेरे संतां तो डरते डरते। जो भी बोल बोले जा रहे हैं, सुने जा रहे हैं, उन पर हम अमल भी करते चले जाएं। अमल करने से ही बात बनेगी, सुनने सुनाने से बात नहीं बनेगी। बात तभी बनेगी जब हमारे कर्म ऊंचे होंगे। ऊंची ऊंची बातें करने से बात न बनती भाई है, कर्म जो ऊंचे हो तो मिलती ऊंचाई है।
sampuran hardev vani के शब्द द्वारा भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें समझा दिया है कि ऊंची ऊंची बातें करने से बात नहीं बनने वाली है। बात तभी बनेगी जब हमारे कर्म ऊंचे होंगे। कर्म जिसका बोलता है सच्चा वो प्रचारक है, जो स्वयं को ही सुधारे सच्चा वो सुधारक है। साध संगत जी दासी को आशीर्वाद देना कि जो भी बोल बोले गए हैं उन पर परिवार सहित चलती रहे और इसी तरह आप जी का आशीर्वाद पाती रहे। दासी से विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना। सबके भले की कामना करते हुए दासी सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरु वचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.